नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। मुंगेर में lalan singh की डूबती नैया को पार लगाने के लिए chote sarkar जेल से बाहर आ रहे हैं। जी हां, वही chote sarkar यानी कि anant singh एक से दो दिन में जेल से बाहर आ जाएंगे। नीतीश सरकार ने उन्हें जेल से बाहर निकालने के लिए तमाम जो कागजी कार्रवाई है उसे पूरा कर लिया है। बस एक से दो दिन में वो बाहर आ जाएंगे और इसके बाद munger संसदीय क्षेत्र में अपने बाहुबल का इस्तेमाल कर lalan singh को चुनावी वैतरणी पार लगवाएंगे। दूसरी ओर बाहुबली रमा सिंह ने rjd से इस्तीफा देकर एलजेपी का दामन थामना तय कर लिया है और खबर है कि जल्दी ही वो एलजेपी आर का दामन थाम लेंगे। इस पूरे मसले पर क्या कुछ होना है, आगे क्या कुछ होगा, ये जानते हैं वरिष्ठ पत्रकार संतोष कुमार जी से। संतोष जी, जिस तरह से anant singh, जिन्हें chote sarkar के नाम से बाढ़ की जनता, mokama की जनता बुलाती है, क्या आन पड़ी कि क्या मजबूरी थी नीतीश सरकार की कि उन्हें बाहर निकालना पड़ा?
देखिए, जब मुख्यमंत्री nitish kumar ने सत्ता संभाली थी तो उस समय कहा जाता था, एक बहुत कहावत चरितार्थ थी कि कुर्मी का ताज और भूमिहार का राज।
हम्म, हम्म,
काफ़ी चर्चा में रही थी ये बात। तो आज स्थिति कमोबेश वही हो गई है जो 2005 में थी। बीच में तो वो मामला रफा दफा हो गया था, कुर्मी का ताज और भूमिहार का राज वाली बात खत्म हो गई थी।
हम्म, हम्म,
ताज भी कुर्मी का था पिछले 15 वर्षों से और राज भी कुर्मी का था।
जी।
लेकिन हाल के दिनों में जो स्थिति हो गई है, मुख्यमंत्री nitish kumar जी की जो स्थिति हो गई है, मतलब इतने बीमार चल रहे हैं, अब तो ना तो वो किसी को पहचान रहे हैं ना कुछ करने की स्थिति में है, रबर स्टाम्प मुख्यमंत्री बनकर रह गए हैं। तो आज उनकी nitish kumar एक बात हमेशा कहते थे कि सुशासन सुशासन सुशासन, हमारे राज में ना किसी को फंसाया जाएगा जाता है और ना ही किसी को बचाया जाता है, अपराधियों को बख्शा नहीं जाता, जो अपराधी होते हैं उन्हें जेल भेजा जाता है। तो आज जब nitish kumar अस्वस्थ हो गए हैं तो उनकी वही स्थिति हो गई है जो वो बोलते थे कि ना किसी को फंसाते हैं और ना किसी को बचाते हैं। तो आज तो हो गई। anant singh का ही उदाहरण ले लीजिए, उनको फंसाया भी गया और आज बचाया भी जा रहा है। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये बात anant singh ही कहते थे। उनकी पत्नी बोलती थी कि भाई हमको फंसाया, nitish kumar ने हमको फंसा करके जेल में भेज दिया है।
और आज जब बाहर निकल रहे हैं, विपक्ष के लोग बोल रहे हैं कि भाई anant singh को बचाया जा रहा है, एक अपराधी को बचाया जा रहा है, तो उनकी वो बातें थी, न फंसानेंगे न बचाएंगे, तो दोनों कर रहे हैं। तो वो तो कर नहीं रहे हैं। उनके जो नौकर शाह हैं, जो उनके इर्द गिर्द जो लोग हैं, कुर्मी का ताज और भूमिहार का राज, तो अब तो देखा जाए केवल ताज कुर्मी का है, राज तो ओवरऑल भूमिहार का हो गया, या कहिए कि ब्रिंग ब्रिंग जो कहा जाता है एक जाति है उसका है कि भूमिहार का राज है, ब्रिंग ब्रिंग जाति का राज है। और पूरी तरह से आज nitish kumar की का जो सपना है, nitish kumar की छवि पूरी तरह से धूमिल होती जा रही है। उनका जो एक ग्राफ था, उन्होंने जो बिहार में डेवलपमेंट कार्य किया, जो अपराधियों को सज़ा दिलाई, वो सारे अब ख़त्म होते जा रहे हैं। अब सोचिए ना, एक भूमिहार नेता जिनके बारे में बोला जाता था कि भूमिहार का राज 2005 में जब सत्ता आई थी तो lalan singh को लेकर के ही बोला जाता था कि कुर्मी का ताज और भूमिहार का राज। तो आज फिर लगभग वही स्थिति हो गई है। एक भूमिहार नेता को एक अद, एक लोकसभा सीट जिताने के लिए एक बाहुबली, एक कहिए तो अपराधी ही है, जेल में है, बेल तक नहीं मिल रहा था, और जैसे ही चुनाव की बारी आई तो पैरोल पे उनके बाहर, उनको बाहर बाहर निकाला जा रहा है।
बिल्कुल। पैरोल में।
तो काफ़ी हास्यास्पद है बिहार के लिए। आज नरेंद्र मोदी जी क्या भाषण देंगे, अमित शाह क्या भाषण देंगे भाई कि भाई anant singh को क्यों बाहर निकाला गया, भाजपा के लोग क्या बोलेंगे। nitish kumar की तो स्थिति ही नहीं है। अब 2005 के पहले की बात दोहराते हैं, तो 2005 के पहले कौन लोग थे? यही लोग न, यही लोग न थे भाई लालू प्रसाद के साथ, आज इनके साथ है।
जंगल राज।
तो स्थिति ये है, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। और ख़ासकर munger लोकसभा सीट पे, munger में मतलब एक दहशत हो गया है भूमिहारों में। जितने अपराधी हैं, जितने बाहुबली हैं, सब में एक दहशत हो गया है ashokmahto का। मतलब वो रॉबिन हुड थे उधर के, मतलब दलित पिछड़ों के पर जहाँ भी अत्याचार होता था तो ashokmahto उनके लिए खड़े हो जाते थे। और उन्होंने चाहे वो anant singh हो, चाहे कोई सिंह हो, सबको, राजो सिंह से लेके anant singh से लेके सबको उन्होंने पानी पिला दिया और सबको घुटना टेकने पर मजबूर कर दिया था। वो जेल में थे, आज जेल से बाहर निकल आया तो उनके पीछे मतलब जन सैलाब उमड़ पड़ा है ashokmahto के पीछे। पूरा पिछड़ा समाज, दलित समाज एक तरफ हो गया है। तो आज स्थिति हो, ये हो गई है कि सारे भूमिहारों की गोलबंदी हो रही है, जेल से अपराधियों को बाहर निकाला जा रहा है, जितने भूमिहार अपराधी हैं सबको बाहर निकालने की कवायद हो रही है ताकि उसको किसी तरह से हराया जाए। ये चर्चाएं anant singh कर रहे हैं कि भाई महतोवा अगर जीत गलो तो फिर हरिजनमन और पिछड़वन के राज आ जैतो उधर, ओकरा कैसू हरावे के हो।
ये lalan singh और anant singh, ये लोगों की ये सोच हो गई है। उनको हराने के लिए सारे लोग पूरे बिहार के भूमिहार एक गोलबंद हो रहे हैं, जेल से बाहर निकाला जा रहा है। तो ये बता रहा है कि ashokmahto कितने बड़े कद के नेता हैं, रॉबिनहुड है, उनका ग्राफ कितना बड़ा है। आज स्थिति ये हो गई है कि कुर्मी लोग उनके साथ हैं, महतो हैं, सारा पिछड़ी जाति, दलित समाज, सब लोग उनके साथ खड़े हो गए हैं। तो ये एक डर हो गया है lalan singh को। यही वजह है कि आज सब लोग मिल करके anant singh को पेरोल पर बाहर निकालने की तैयारी कर रहे हैं। और अब भाजपा की क्या जवाब देगी? नरेंद्र मोदी गोल गोल भाषण देते हैं अपराधियों की।
संतोष जी, मेरे पास ये भी खबर है कि anant singh जो है आईजीआईएमएस से बैठकर, वहाँ बैठ कर के फ़ोन के ज़रिए जो है लोगों को गोलबंद कर रहे थे, उन्हें कन्विंस कर रहे थे lalan singh के लिए, लेकिन लगता है कि मामला ज़्यादा पेचीदा हो गया और बातें संभल नहीं रही थी, इसीलिए उन्हें पैरोल पे जो है बाहर लाया जा रहा है।
तो आप ये बात नहीं लोग जानते हैं कि anant singh जेल में, यहाँ हॉस्पिटल में बैठकर फ़ोन ही नहीं कर रहे थे, सब लोगों को बुला रहे थे। वहाँ दरबार लगा करता था, दरबार लगा रहता था, क्या विधायक, क्या कार्यकर्ता, भूमिहार, राजपूत, ब्राह्मण जितने हैं उस क्षेत्र के, सब लोगों का वहाँ जमावड़ा लग रहा है। डेली फ़ोन करके सुबह से शाम तक लोग वहाँ जमा रह रहे थे। सबको, किसी को कुछ, किसी को सबको निर्देश दे रहे थे, ऐसे करो, उससे बात कराओ, उससे बात कराओ। यहीं से चुनाव कंपेन वो कर रहे थे। लेकिन स्थिति उतनी फिर भी दिक्कत हो रही थी। स्थिति जो lalan singh की थी बहुत ख़राब थी। इसलिए देखा कि भाई जब तक anant singh को वहाँ chote sarkar बोला जाता है, anant singh को mokama में कि chote sarkar है, उनका साम्राज्य चलता है, और इसीलिए उनको बाहर निकाला जा रहा है। और anant singh का आज nitish kumar भले अस्वस्थ हैं, उनकी नहीं चल रही है, लेकिन nitish kumar को बाढ़ से चुनाव लड़ते थे तो साष्टांग anant singh का दरबारी करते थे, उनको प्रणाम करते थे, तभी वो चुनाव जीतते थे। बगैर anant singh की अनुमति के कार्यालय तक नहीं खुलता था वहाँ। तो पुराना रिश्ता है lalan singh और anant singh का, बीच में मनमुटाव हुआ था। और फिर आज स्थिति ये हो गई है कि anant singh lalan singh को नहीं चाहते हैं, लेकिन एक पिछड़ी जाति का नेता नहीं आगे बढ़े, इसलिए सारे अगड़ी जाति के लोग गोलबंद होकर के उनको हराने का अभियान चला रहे हैं। तो काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है, मतलब एक अपराधी को एक चुनाव जीतने के लिए भाई भाजपा, नरेंद्र मोदी और अमित शाह बड़ी बड़ी बातें करते हैं, nitish kumar भी बड़ी बड़ी बात करते थे, लेकिन आज तो उनका वो
ये, ये जो जंगल राज की बात करते हैं, उनके <laughs> मुझे हंसी आ रही है कि जंगल राज की बात करने वाले अब किस मुंह से जंगल राज की बात करेंगे।
क्या कह सकते हैं भाई, अरे वही नहीं है, आपको नहीं पता होगा 2000 में, 2000 का जो चुनाव था, 2000 में जब हुआ था तो nitish kumar के साथ कौन लोग थे? nitish kumar को सरकार जब 2000 में बनी थी तो जितने बाहुबली, जितने अपराधी थे, सब उनके साथ खड़े थे उनकी सरकार के समर्थन में। मुन्ना शुक्ला, राजन तिवारी, सुनील पांडे, रामा सिंह, बिहार के जितने अपराधी बाहुबली थे सब 2000 में nitish kumar की सरकार बनाने के लिए खड़े थे और nitish kumar की सरकार फिर भी नहीं बचा पाए, क्योंकि उस समय लालू प्रसाद का जन समर्थन इतना विशाल था कि बहुमत लालू प्रसाद ने साबित किया। उसके बाद 2005 में जब nitish kumar सरकार बनाए, उस समय भी सारे बाहुबली मिलकर के nitish kumar के समर्थन में थे। तो देखिए, कथनी और करनी में फ़र्क पड़ता है और होता है। और आज तो nitish kumar अब न कथनी लायक है न करनी लायक है, कुछ लायक तो है रहे नहीं, अब अस्वस्थ हैं, तो अब जो है कुर्मी का ताज और भूमिहार का राज वही चल रहा है।
ये, ये भी एक कड़वी हकीकत है कि जिस जंगल राज की बात जो है नेता लोग मोदी जी, नीतीश जी करते हैं, उस जंगल राज का जो टॉप बॉस होता है, यानी कि टॉप गुंडा जो है, वो फॉरवर्ड क्लास के लोग हैं और मतलब उन्हीं के इशारे पे तमाम अपराध होता है। क्योंकि अगर आप आ, आ, लिस्ट उठाकर देखेंगे ऐसे अपराधियों की, तो कोई भी दलित पिछड़ा वर्ग का अपराधी उस लेवल का नहीं है जिस लेवल का अपराधी फॉरवर्ड क्लास के लोग हैं।
देखिए, जंगल राज तो एक बोला जाए ना कि बोला गया कि एक लालू प्रसाद बहुत तेज़ी से आगे बढ़े, तो लालू प्रसाद को बदनाम करने के लिए जंगल राज की एक मीडिया के द्वारा फैलाया गया जंगल राज। भाई हम तो उस समय भी 2 बजे रात में आते जाते थे, कहीं कोई ऐसी बात नहीं थी। कोई अगर बोलते हैं कि जंगल राज में, तो कोई बताए ना कि किनकी माँ बहनों को उठा कर ले गया था। nitish kumar भाषण देते हैं तो नरेंद्र मोदी भाषण देते हैं कि भाई माँ बहनों को उठा कर ले जाता है। कोई आदमी तो बताए कि किसी की बहन को उठा करके लालू प्रसाद के राज में कोई ले गया हो, कोई बताए कि किसी की माँ को उठा कर ले गया है। मुझे तो नहीं लगता है। 2-4 केस छोड़ दीजिए तो 2-4 इससे ज़्यादा उदाहरण यूपी में है, भाजपा की जो सरकार है जहाँ है, लेकिन कहीं नज़र नहीं आती है। लेकिन बिहार में ऐसा माहौल नहीं था जितना कि बदनाम किया गया। और उस समय कौन लोग थे जंगल राज करने वाले, जंगल राज का तगमा देने वाला कौन थे? मुन्ना शुक्ला, राजन तिवारी, anant singh, रामा सिंह, फलाना दुबे तो फलाना पांडे, यही लोग बदनाम कर रहे थे बिहार को। ये लोग अपराध करते थे और तगमा दिया जाता था।
आनंद मोहन
आनंद मोहन, पप्पू यादव भी उस समय थे।
यादव एक ही आ रहा है ना, एक ही।
हाँ, लेकिन नहीं, यादव में भी थे कुछ लोग, ऐसा नहीं है, लेकिन ज़्यादातर वही लोग थे जो सवर्ण समाज के लोग थे।
हम्म,
उन्हों लोग, उन्हीं लोगों ने बिहार को बदनाम किया और मीडिया तंत्र उसके साथ था और वही लोग मीडिया को खबर देते थे और बिहार को बदनाम, बिहार को बदनाम किया गया मीडिया के माध्यम से पूरी तरह से। जंगल राज जैसी कोई बात नहीं थी भाई। हम लोगों ने कहा, हाँ, थोड़ा मेन मामला उस समय का था कि लालू प्रसाद के सत्ता में आने के बाद मतलब दलित में, पिछड़ों में एक उत्साह जागृत हो गया। तो वो लोग जहाँ दबंगई कोई करता था सवर्ण कास्ट का, जो सामंती ताकतें थी, तो उसके खिलाफ लोग आवाज़ उठाने लगते थे। अगर पहले के समय में था, लालू प्रसाद के आने से पहले, कि सामंती लोग किसी को भी वाहन बेटी को उठा कर ले जाते थे, मारते थे, पीटते थे, तो कोई कुछ बोलता नहीं था, शांति से मामला निकट जाता था। लेकिन लालू प्रसाद के सत्ता में आने के बाद लोगों को आवाज़ है, लोग जागरूक हुए। जैसे ashokmahto वहाँ जागरूक हुए, जो आप जहानाबाद में ले लीजिए, मसौढ़ी छरिया में जितने दलित पिछड़े थे सब लोग आगे बढ़े और सब लोगों ने जवाब देना शुरू किया। तो जब जवाब मिलने लगा तो लोग कहा कि जंगल राज है, तो बदनाम किया गया। आप बता दीजिए ना, जंगल राज था, कितने दलितों की हत्या की गई, क्या किसी को हुआ क्या? मुख्यमंत्री nitish kumar ने सत्ता में आने के बाद अमीर दास आयोग को का रिपोर्ट को रफा दफा कर दिया। किसने मारा था? पांडव गिरोह के कौन थे? बरमेश्वर मुखिया कौन थे? इन्हीं लोगों ने हत्या की थी ना, दलितों की, पिछड़ों की। तीस तीस चालीस चालीस लोगों को गला काट कर गोली से मार दिया जाता था, नरसंहार होता था।
जो जन नरसंहार जिसे,
कौन करता था नरसंहार? उन लोग किसी को सजा हुई क्या? आप बता दीजिए। नरसंहार में किसको सजा हुई? तो पिछड़े दलितों को। कोई अगड़ी जाति का किसी को सजा हुई क्या नरसंहार में? क्या बरमेश्वर मुखिया को सजा हुई? क्या पांडव गिरोह के लोगों को सजा हुई? किसी को हुई क्या सजा? आयोग का गठ सब सबकी सजा माफी हो गई सरकार आते ही। तो ये बिहार को बदनाम किया गया जंगल राज के नाम पर, और सामंती ताकतों ने बदनाम किया, मीडिया ने बदनाम किया।
लेकिन ये कहा गया है, या ऐसी खबरें हैं कि जो anant singh हैं उन्हें पैरोल उनके हेल, हेल्थ ग्राउंड पे दिया गया है कि वो स्वास्थ्य लाभ लेने के लिए जो है उन्हें पैरोल की ज़रूरत पड़ी है।
आप जानते हैं कि पैरोल जो दिया जाता है, कोई स्वास्थ्य ग्राउंड नहीं, कितने लोग जो कि खटिया पर बिस्तर से उठ नहीं रहे हैं, उनको तो पैरोल जेल में पड़े हुए हैं, दिया नहीं जाता है, सड़ जाते, जेल में ही मर जाते हैं।
चढ़ जाते हैं ये।
और चुनाव है, अभी चुनाव की बैतरनी पार लगाने के लिए डरे हुए हैं, इसलिए उनको पैरोल पे बाहर निकाला जा रहा है। कोई भी आप देख लीजिए, किसी को भी पैरोल उन्हीं को मिलता है जिनकी पैरवी रहती है, जिनके पास पैसा रहता है। यहाँ तक कि लोग मर जाते हैं घर में, उनको पैरोल नहीं दिया जाता है, इतना नियम कानून है। और जिसका कहा जाता है कि सामर्थ्य में कछु दोष न गोसाई, तो जिसके पास सामर्थ्य है उनको कोई दोष नहीं है। काहे नहीं इतने दिनों से थे। नीलम देवी rjd से बगावत करके जदयू के पाले में आई नीतीश जी के समर्थन में, तब उनको पी आई जी एम एस भेजा गया। अब जब चुनाव की बारी आई तो उनको जेल से बाहर निकाला जा रहा है। तो सरकार के पास काफ़ी सामर्थ्य होता है, जिसको चाहे जेल में डाल सकती है, जिसको चाहे बाहर निकाल सकती है। सरकार में मतलब असीम ताकत होती है।
जिसकी कोई संभावना नहीं, सरकार कुछ भी कर सकती है।
जी जी जी। क्या संतोष जी, अगर anant singh पैरोल पे ही सही अगर बाहर आते हैं तो munger में इसका इम्पैक्ट पड़ेगा, चुनाव आयोग कोई एक्शन लेगा?
चुनाव आयोग को बोला जाता है केंचुआ, केंद्रीय चुनाव आयोग बोला जाता है। उसका शॉर्ट फॉर्म आम लोगों के बीच चर्चा हो गई है कि केचुआ है। केचुआ अपना केचुआ कब छोड़ेगा कुछ कहा नहीं जा सकता है। तो चुनाव आयोग अब देखा जाए तो जैसे पहले हुआ करता था रबर स्टाम्प, वैसे ही रबर स्टाम्प आया। चुनाव आयोग कुछ नहीं कर सकता। चुनाव आयोग की पहचान दो बार हुई, एक टी एन शेषन के समय और एक के जे राव के समय, जो कि लगा कि हाँ चुनाव आयोग कोई है। आज तो चुनाव आयोग में अब लीजिए ना, प्रधानमंत्री ही क्या धर्म के नाम पर मंदिर मस्जिद, जो कि है क्या चुनाव भाषण दे रहे हैं, क्या चुनाव आयोग ने कोई कार्रवाई की क्या? विपक्षी दलों ने कितनी बार शिकायत की लेकिन कोई कार्रवाई नहीं। तो चुनाव आयोग कोई कार्रवाई नहीं करने जा रहा है। चुनाव आयोग बस खाना पूर्ति के लिए है, जो केंद्र सरकार कहेगी वही चुनाव आयोग करेगा, बाकी कुछ नहीं करना है उसको। और anant singh के बाहर आने का कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा मुझे नहीं लगता है कि मिलने जा रहा है। हाँ, थोड़ा बहुत मिल सकता है, क्योंकि जैसे ही गोलबंदी इधर होगी, अपर कास्ट की गोलबंदी होगी, वैसी पिछड़ी जाति दलितों की गोलबंदी और तेज होगी, क्योंकि इधर अपराधी हैं तो उधर रॉबिन हुड है, उधर बड़े महतो, ashokmahto मतलब, मतलब जन जन के नेता हैं उनके।
आमतौर पे संतोष जी कहा जाता है कि दलित, पिछड़ा, अति पिछड़े लोगों में यूनिटी का अभाव होता है और जो शार्प माइंड वाले लोग होते हैं, यानी कि फॉरवर्ड क्लास जो लोग होते हैं, वो उन्हें हर मोर्चे पर इस्तेमाल कर लेता है, उनमें फूट डाल देता है। तो क्या आपको लगता है कि munger की जो जनता है, जो दलित, पिछड़े और अति पिछड़े लोग हैं, वो यूनाइट हो पाएंगे?
देखिए, ये तो वक्त बताएगा, लेकिन वर्तमान समय अभी यूनाइट है, लोग यूनाइट है। आप देखते होंगे जब लप-, अ, द-, नब्बे में लालू प्रसाद की सत्ता आई थी तो उस समय सब लोग एकजुट हो गए थे लालू प्रसाद के साथ, पूरा पिछड़ा समाज, पूरा पिछड़ा, पूरा दलित समाज, पूरा मीडिया हर चुनाव में लालू प्रसाद को हराता था। लेकिन लालू प्रसाद बोलते थे कि मेरा जिन बाहर निकलेगा, और उनका जिन वही दलित समुदाय और पिछड़ा वर्ग था, वो जिन जो बाहर निकलता था और हर चुनाव लालू प्रसाद जीतते थे। तो अभी भी वही स्थिति है और मुझे नहीं लगता है कि इसका बहुत ज़्यादा कोई प्रभाव पड़ने जा रहा है। और गोलबंदी होगी महतो के खिलाफ पक्ष में, और अच्छी गोलबंदी होगी।
संतोष जी, रमा सिंह ने rjd से इस्तीफा दे दिया है, ये कहते हुए कि इस पार्टी के पास न तो कोई नीति है, न तो को, कोई विचार है और न ही कोई सिद्धांत है।
देखिए, सब कुछ सत्ता की यारी होती है।
अगर उनको टिकट मिल जाता तो पार्टी में नीति सिद्धांत सब थे, टिकट नहीं मिला तो नीति सिद्धांत नहीं है। तो सत्ता की यारी है और वो पहले भी लोजपा में रहे थे और अभी फिर लोजपा में जाएंगे। क्योंकि वैशाली सीट जो हो गया है वहाँ राजपूत वर्सेस भूमिहार लड़ाई हो गई है, तो दिनेश सिंह उनको अपने पाले में कर रहे हैं कि भाई चलिए आप इसमें आइए, आगे विधानसभा या एमएलसी में आपको मदद किया जाएगा। वो लालच देकर राजपूतों की गोलबंदी वहाँ पे हो रही है। इसी नाते रामा सिंह चले गए हैं कि अब तो न यहाँ से टिकट मिला न शिवहर से टिकट मिला, और राजपूत समाज का आकर्षण बीजेपी के तरफ है, एनडीए के तरफ है, इसलिए उन्होंने सत्ता को देखते हुए कि भाई अभी तो कुछ होना नहीं है इधर, इसलिए वो पाला बदल कर वो उधर चले गए।
तो मुंगेर वालों सावधान, chote sarkar आ रहे हैं और chote sarkar चुनाव में अपनी ताकत का इस्तेमाल कर lalan singh को चुनावी वैतरणी पार लगवाने आ रहे हैं। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।